एनसीपी के पूर्व विधायक प्रकाश गजभिये ने महाराष्ट्र के चिकित्सा शिक्षा मंत्री अमित देशमुख से मुलाकात की। corona से nagpur शहर में 7000 से 10,000 से अधिक रोगी कई सुविधाओं से वंचित हैं और सैकड़ों corona मरीज अपनी जान गंवा रहे हैं। पूर्व विधायक प्रकाश गजभिये ने मंत्री अमित देशमुख से भेंट कर उनको उपराजधानी की परिस्थिति से अवगत कराया।
गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज और इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज nagpur में डॉक्टरों, नर्सों, लैब सहायकों और हेल्थ केयर वर्कर्स की नई नियुक्तियां की जाए। जीएमसी और आईजीएमसी में एमआरआई और नई सिटी स्कैन मशीनें लगाई जानी चाहिए। मरने वालों की संख्या इतनी अधिक है कि इसे नियंत्रण में लाने की आवश्यकता है। साथ ही मर्चुरी में भी भीड़ नियंत्रण करना मुश्किल हो गया है। एक पर्याप्त कार्यबल को भर्ती करने की आवश्यकता है। वहाँ उपचार बीविकिज्म, टॉक्सिलिज्म, आइटोलिज्म इंजेक्शन और ऑक्सीजन की भारी कमी है। यह बात पूर्व विधायक प्रकाश गजभिये ने मंत्री अमित देशमुख के साथ भेंट कर विस्तृत चर्चा की और उन्हें nagpur के बढ़ते corona के बारे में परिस्थिति से अवगत कराया है। इस पर वैद्यकीय शिक्षा मंत्री अमित देशमुख ने आश्वासन दिया कि 15 दिनों के भीतर सभी स्थिति को नियंत्रण में लाया जाएगा और ऑक्सीजन, बिस्तर और इंजेक्शन की व्यवस्था की जाएगी। विधायक प्रकाश गजभिये, विधायक विकास ठाकरे, विधायक राजू पारवे, विधायक अभिजीत वंजारी, उमाकांत अग्निहोत्री, प्रसन्ना तिड़के, डॉक्टर सुधीर गुप्ता, जीएमसी के डीन और आईजीएमसी के डीन डॉक्टर अजय केवलिया इस समय मौजूद थे। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur।